So hello friends, welcome to the new video of Market Trader. दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं निफ्टी, BankNifty और फिन निफ्टी के बारे में, जिसकी कल आपकी एक्सपायरी होने वाली है। अगर आप देखोगे दोस्तों तो आज के ट्रेडिंग सेशन में कहीं ना कहीं बहुत सारे कयास लोगों ने लगा के रखे हुए थे कि मार्केट बहुत बड़ा गैप अप होने वाला है। इवन कल की जो मेरी market analysis की वीडियो थी, काफ़ी लोगों ने उसमें कमेंट किया था कि कल मार्केट एक हज़ार पॉइंट ओपन होगा, कोई कह रहा था दो सौ पॉइंट ओपन होगा, तीन सौ पॉइंट, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। निफ्टी ओनली ऑन अट्ठारह पॉइंट ओपन हुआ, ओनली अट्ठारह पॉइंट गैप अप ओपन। और BankNifty का मुझे ध्यान नहीं, but BankNifty I think तीस से चालीस पॉइंट गैप अप ओपन हुआ था। उसके बाद अगर आप देखोगे तो जैसे ही मार्केट ओपन हुआ, निफ्टी हो या BankNifty हो या फिन निफ्टी हो, तीनों इंडेक्स में हमें फॉलो थ्रू सेलिंग देखने को मिली। बट जिस तरीके से आपको सेलिंग देखने को मिल रही है कुछ ऐसी नहीं थी, इसने काफ़ी ज़्यादा परेशान किया था। अगर मैं आपको मॉर्निंग ट्रेडिंग सेशन की बात करूं तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मार्केट ने काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम में उछाल आए थे। मैं बात कर रहा हूँ BankNifty और फिन निफ्टी की। प्रीमियम में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर उथल पुथल हुई। उसके बाद मार्केट ने एक फॉलो थ्रू ऑफ जो है सेलिंग देखने को मिली। फिर उसके बाद मार्केट ने कहीं कहीं लास्ट मार्केट ने यहाँ पर सपोर्ट लिया था, तो एक ट्राई किया मार्केट ने सपोर्ट लेने का, थोड़ा सा रिकवरी जैसा शो किया, लेकिन सेलर्स यहाँ पर फिर से डोमिनेट हो गए और वहाँ से फिर एक और ज़बरदस्त सेलिंग हमको देखने को मिली। ये सिर्फ फिन निफ्टी इंडेक्स का हाल नहीं है। अगर मैं आपको BankNifty का चार्ट दिखाता हूँ तो आप देखोगे तो BankNifty में तो और बड़ा बुरा हाल है। अगर मैं यहाँ पर टॉप से लूँ, क्योंकि आज बारह फरवरी का ये टॉप कैंडल है और मैंने ये टॉप लिया और बॉटम तक इसको अगर मैं स्ट्रेच करूँ तो आप देखोगे तो करीबन करीबन हमें ग्यारह सौ पॉइंट का फॉल यहाँ पर देखने को मिल रहा है, करीबन ढाई परसेंट यानी कि two and half percent fall हमको BankNifty में देखने को मिला। और ये जो फॉल था ये कुछ ऐसा फॉल था कि मार्केट ने एक बार भी ट्राई नहीं किया रिटेस्ट। मतलब मैं कुल मिला के कहूँ, अगर ऐसा मार्केट हमें एक्सपायरी के दिन मिल जाए तो भैया साहब, तो भाई साहब इतना पैसा बन सकता है जिसकी हद नहीं है। लेकिन बात यह है कि एक्सपायरी के दिन ये मार्केट ऐसा नहीं था। अगर फिन निफ्टी की एक्सपायरी कल है, देखो मैं आपको बताता हूँ, अगर ऐसा मार्केट जैसा आज रहा एकदम रैली, कल का मेरा जो थंबनेल था उसमें मैंने लिखा था कि रैली आने वाली किधर के साइड भी, अप साइड या डाउन साइड। कल फिन निफ्टी की एक्सपायरी है, अगर कल के दिन पर भी सेम ऐसा ही मूव आ जाता या आएगा तो बहुत अच्छा प्रॉफिट बनने के चांसेस हैं। लेकिन ये मोमेंटम आया है एक्सपायरी के एक दिन पहले, जो कि थोड़ा सा जो है आ, मतलब गलत हुआ। अब यहाँ पर अब कल में भी यहाँ पे मार्केट साइडवेज भी रह सकता है, या अगर कल फिर मार्केट ऐसा ट्रेंडिंग एक अपसाइड के लिए हो जाए जिसका चांसेस कम है, पर अगर हो जाता है तो फिर बहुत अच्छा प्रॉफिट बनने के चांसेस हैं, मैं आपको बता देता हूँ। पर मंडे को ये मैं मैं ये खुद ही सोच रहा हूँ कि ऐसा मूव कल फिन निफ्टी के एक्सपायरी को या फिर BankNifty के एक्सपायरी को आता तो बहुत मज़ेदार मार्केट रहता, बहुत अच्छा प्रॉफिट मेरा खुद बनने वाला था।
पर चलिए कोई बात नहीं है, मार्केट है भाई, अब हम कुछ नहीं कर सकते, हमारे हाथ में नहीं है, ये तो चलता रहता है, मार्केट साइक्लिकल नेचर है, कभी होगा कभी नहीं होगा। फिलहाल मैं आपको एक ज़रा डेली टाइम फ्रेम पर लेके चलता हूँ निफ्टी के, और यहाँ पर बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ मैं एक दिखाना चाहता हूँ। तो आप देखोगे तो ये निफ्टी का एक चार्ट पैटर्न है और निफ्टी जो है अपने टॉप में एक जो है इस तरीके से चैनल पैटर्न में ट्रेड कर रहा है। लेकिन इस चैनल पैटर्न में तो ये ट्रेड कर ही रहा था, साथ ही साथ में निफ्टी ने एक नया पैटर्न की फॉर्मेशन करी है। अगर आप देखोगे तो ये कुछ इस चैनल पैटर्न में काफ़ी लंबे समय से ट्रेड कर रहा था। तो हमने क्या देखा, तो ये इसकी चैनल पैटर्न का जो था लोअर ट्रेंड लाइन और ये अपर ट्रेंड लाइन, कहीं ना कहीं निफ्टी अभी तोड़ा नहीं है। देखो आप इसको बेरिश मत समझिएगा, पहले मेरी पूरी बात सुनिए। निफ्टी अभी इस चैनल पैटर्न के बाहर निकल तो चुका है, लेकिन मैं इसको भी ऐसा समझ रहा हूँ कि ये भी इसमें बड़ी गिरावट नहीं आ सकती है अनटिल अनलेस आप ये वाला सपोर्ट जो ग्रीन कलर वाला देख रहे होंगे ये ब्रेक नहीं कर देता है। ऐसा मेरा अनुमान है कि सूनर और लेटर ये जो ट्रेंड लाइन आप देख रहे होंगे, जो चैनल पैटर्न की नीचे वाली ट्रेंड लाइन है, बहुत जल्दी निफ्टी जो है इस ट्रेंड लाइन के ऊपर आ जाएगा, ऐसा मेरा मानना है। हो सकता है अगर निफ्टी, देखो आज के दिन पे निफ्टी ने क्या कर रहा है, इस black line black trend line को तोड़ दिया है। अगर निफ्टी ये जो आप सपोर्ट देख रहे हो इसको भी तोड़ देता है, देखो फिर निफ्टी को कोई नहीं बचा सकता। फिर निफ्टी आपको सीधा देखने को मिलेगा 21,200 पे। कहाँ पर है ये? ये बिल्कुल एग्जैक्टली ये वाला सपोर्ट है, क्योंकि लास्ट टाइम निफ्टी ने इसी जगह से सपोर्ट लिया था और हो सकता है मार्केट इस सपोर्ट पे आए कुछ इस तरीके से और फिर यहाँ से डब्ल्यू पैटर्न की फॉर्मेशन करे, क्योंकि अगर हम इस तरीके से देखें तो फिर ये डब्ल्यू पैटर्न की फॉर्मेशन इस तरीके से बना सकता है। तो क्या हमको ध्यान रखना है कि जब तक ये सपोर्ट नहीं टूटता है, और ये सपोर्ट है कौन सा, ये है मेजर सपोर्ट 21,600 का। तो 21,600 के नीचे आना और उसके नीचे वन आवर के टाइम फ्रेम पर या 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर कैंडल क्लोज करना, मतलब समझ लो कि निफ्टी में एक बड़ा फॉल आ सकता है। इतनी डिटेल की एनालिसिस जो आपको बता रहा हूँ, प्लीज़ दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो आप एक लाइक कर दिया करो। मैं कब से कह रहा हूँ कि भाई हमारे डेढ़ लाख सब्सक्राइबर होने वाले हैं, लेकिन मेरा बोलते बोलते थक गया हूँ, वो हम अटक गए हैं बीच में ऐसे ही। One lakh fifty thousand subscriber please जल्दी से जल्दी कंप्लीट कराइए। अब मेरे ख्याल से हज़ार लोग भी नहीं बचे, हज़ार लोग अगर आज ही सब्सक्राइब करते हैं तो हम वन फिफ्टी का आंकड़ा टच कर देंगे। बड़ी खुशी होती है जब हम एक किसी माइलस्टोन पर पहुँचते हैं। ट्रेडिंग से प्रॉफिट बन ही रहा है, लेकिन अगर वहाँ से भी थोड़ा सा हमें मोटिवेशन बढ़े तो काफ़ी अच्छा लगता है। चलिए दोस्तों, मैं आपके साथ कुछ लेवल शेयर करने वाला हूँ निफ्टी के। मैंने ये ट्रेंड लाइन, मैं थोड़ा सा इसको पहले जूम आउट कर लेता हूँ चार्ट को, so that you will understand very well. तो अब देखिए ये चैनल पैटर्न की ट्रेंड लाइन है जिसका ब्रेकडाउन हुआ है। तो मैं आपको इसीलिए बड़े टाइम फ्रेम पर कह रहा था कि आप अभी ज़्यादा जो है ना एक, अ, मतलब क्या एक्साइटेड ना होइए कि ब्रेकडाउन मिल चुका है। हो सकता है ये जो ग्रीन, ये काफ़ी मेजर सपोर्ट है, मार्केट इसको यहाँ से ढाल बना के इस तरीके से ऊपर भी जा सकता है, और अगर नीचे गिरता है तो फिर आपके सामने काफ़ी बड़ा कुआँ है, मार्केट नीचे गिर सकता है इस कुएं में।
ओके, मैं लेवल्स की अगर बात करूं दोस्तों तो 21,580 टू 600 इस रेंज में दोस्तों कहीं निफ्टी अगर हमको सपोर्ट लेता हुआ दिखाई पड़ता है तो मुझे लगता है, क्योंकि अब लेगा क्या सपोर्ट है ही उस लेवल पे मार्केट अभी ट्रेड कर रहे हैं, तो ये लेवल है रहा वो, तो इस लेवल के आसपास कहीं निफ्टी में सपोर्ट। अब देखो आपको सर सपोर्ट तो मार्केट ले ही रहा है, आप सीधा सीधा बोलो बाय करना है कि नहीं करना है, बात खत्म, क्योंकि आपके मन में यही सवाल आ रहा होगा। लेकिन ऐसा नहीं होता है, मैं आपको कंडीशन बताऊंगा, क्योंकि मे भी क्या हो सकता है मार्केट में थोड़ा सा चार्ट को जूम करना चाहूँगा तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। देखो क्या होने की पॉसिबिलिटीज़ हैं, इसको मैं पीछे कर देता हूँ अभी, ये इसका काम अभी फिलहाल के लिए नहीं है। देखो यहाँ पर क्या पॉसिबिलिटीज है, मान लो मार्केट ने सपोर्ट लिया और मार्केट थोड़ा ऊपर आया फिर नीचे गिर गया, फिर थोड़ा ऊपर आया फिर नीचे गिर गया, तो हम इससे कैसे ट्रैप से बच सकते हैं? ट्रैप से तो बच नहीं सकते, मार्केट को अगर ऐसे लेना होगा तो वो लेगा ही लेगा, लेकिन हम क्या कर सकते हैं, हम वेट कर सकते हैं नौ बज के तीस मिनट तक का। अगर नौ बज के तीस मिनट के बाद मार्केट यहाँ पे सपोर्ट लेने नीचे नहीं गिर रहे हैं, नौ बज के तीस मान लो या नौ बज के चालीस मिनट, इस टाइम पीरियड के बाद भी अगर मार्केट 21,600 के नीचे नहीं जा रहा है या 21,580 के नीचे नहीं जा रहा है, तो हम डेफिनेटली यहाँ पर बाइंग साइड का ट्रेड अपना प्लान कर सकते हैं। ये हमारा बाइंग लेवल होगा, गॉट it. ये हमारा रहा फर्स्ट बाइंग लेवल, और सिर्फ और सिर्फ एक ही बाइंग लेवल है निफ्टी में, दूसरा कोई बाइंग लेवल नहीं है। निकलने के लिए तो दूसरा बाइंग लेवल निकल जाता, लेकिन रेजिस्टेंस है तो मैं इसलिए दूसरा बाइंग लेवल नहीं दिया हूँ। बात करते हैं निफ्टी में अगर सेलिंग आती है दोस्तों तो हम किस तरीके से सेलिंग साइड का ट्रेड अपना प्लान करके चल सकते हैं। आपको ये थोड़ा सा जो है काफ़ी बड़ा लग रहा होगा ये रेजिस्टेंस, बट एक्चुअल में ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया है जो मैंने मार्क करके रखा हुआ है, मैं आपको बता देता हूँ, डोंट वरी। तो अब पहले सेलिंग की बात करते हैं दोस्तों निफ्टी में। निफ्टी में अगर 21,000 कौन सा हुआ दोस्तों, 21,550, यानी कि 21,550 के नीचे अगर ये ब्रेकडाउन देता है निफ्टी, तो मैंने क्या कहा, नीचे 21,500 का तो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, राउंड नंबर, डेफिनेटली मार्केट वहां पर सपोर्ट लेगा ही लेगा, क्योंकि वो खुद में एक राउंड नंबर है। लेकिन हम इस डर के मारे कि भाई 21,500 पे सपोर्ट हम सेल ही ना करें क्या, और मान लो लेट सपोज मार्केट 21,500 पे सपोर्ट नहीं लिया, मार्केट गिर गया, तो क्या करोगे? फिर तो ट्रेड मिस हो गया ना, पूरे दिन भर के लिए बैठे रह जाओगे। और सबसे बड़ी बात है कि बैठे रह जाओगे तो, तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन लोग बैठते कहाँ हैं, लोग बैठते ही नहीं है यहाँ पे। उसके बाद लोग फोमो में आ जाते हैं कि भाई हमसे ट्रेड मिस हो गया, और फिर कहीं ना कहीं लोग उटपटांग ट्रेड लेते हैं, दस क्वांटिटी, पाँच क्वांटिटी, पाँच लॉट, दस लॉट, और फिर बेमतलब जो लॉस मतलब होना नहीं था वो लॉस हो जाता है। भाई मैं तो इतना खुशनसीब मानता हूँ खुद को, मैंने अपना इतने स्ट्रिक्ट रूल्स बना लिए हैं, मतलब दिन का एक ट्रेड तो एक ट्रेड, स्टॉप लॉस होगा तो भी मैं एक्सेप्ट करता हूँ, टारगेट हिट होगा तो भी मैं एक्सेप्ट करता हूँ, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट होगा तो भी एक्सेप्ट करता हूँ। मतलब अगर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो गया और उसके बाद आज देखो मेरा trailing stop loss stop loss hit हो गया मॉर्निंग में मार्केट में, यहाँ पर इतना बड़ा मोमेंटम आया, लेकिन मजाल है मैं एक ट्रेड भी लिया हूँ, नहीं लिया, क्योंकि फिक्स रूल कर दिए हैं। और मैं जान चुका हूँ कि अगर इस डिसिप्लिन पर मैं स्टिक रहा तभी लंबे समय में ऑप्शन ट्रेडिंग में पैसा बनेगा, वरना मतलब ही नहीं कि ऑप्शन ट्रेडिंग में पैसा बन जाए। ऑप्शन ट्रेडिंग में प्रॉफिट पैसा बनने का सिर्फ एक ही जो है एक ही चीज़ से बन सकता है, मतलब तुम पत्थर से भी ज़्यादा, मतलब एक पत्थर तो एक बारी के लिए टूट भी जाता है अगर आप उस पर मार दोगे, लेकिन तुम्हारे रूल्स इतने स्ट्रिक्ट होने चाहिए कि मतलब टूटे ना बिल्कुल भी, किसी भी हालत में नहीं टूटने चाहिए। तो इस तभी जो ऑप्शन ट्रेडिंग में लंबे समय में प्रॉफिट बने, एक आध दो दिन में तो बना भी लोगे, एक महीने में बना भी लोगे, दो साल, तीन साल, दस साल, पंद्रह साल तक प्रॉफिटेबल बने रहना है, मतलब इतने स्ट्रिक्ट रूल्स जिसकी कोई हद नहीं हो सकती। तो मैं जैसे कि मेरे से आज पूरा हज़ार पॉइंट का ये रैली मिस हो गई बैंक निफ्टी की, कैसे हो गई? मॉर्निंग में एक छोटा सा स्टॉप लॉस हिट हो गया, मैंने रूल बना रखा है एक स्टॉप लॉस, तो मतलब खत्म हुआ कहानी। अब मैं अपनी कहानी पे ही लग गया यहाँ पे, बट मैं आपको बताना चाह रहा था कि स्ट्रॉन्ग बनाइए रूल्स भाई, तभी ऑप्शन ट्रेडिंग में प्रॉफिटेबल बनोगे, वरना नहीं। चलिए, तो ये आपका पहला सेलिंग लेवल हो गया। जो दूसरा सेलिंग लेवल दोस्तों निफ्टी का होगा, काफी लंबी वीडियो बन चुकी है, 21,740। तो अगर मान लो मार्केट कहीं इधर के आसपास आता है और गैप अप ही यहाँ हो जाए कल सुबह, तो फिर क्या करोगे? तो अगर यहाँ कहीं गैप अप होता है या स्ट्रेट वन कैंडल आ जाती तो ये आपका सेलिंग रेंज होगी 21,740 के आसपास। दोस्तों बात करते हैं बैंक निफ्टी में हम कल किस तरीके से अपना ट्रेड प्लान करने वाले हैं। तो ये रहा आपका डेली टाइम फ्रेम। सॉरी दोस्तों वीडियो लंबी बन रही, बट अगर आप ऐसे ही साइकोलॉजिकल पॉइंट में थोड़ा सा आपको डांट भी लगाता रहूं वीडियो में तो मुझे बताया करो, ताकि तभी तो मुझे पता चलेगा। अब जैसे मैंने ये बात बताई, कई लोगों के दिमाग में ये बात हिट कर गई होगी आज कि हाँ यार मुझे भी बनाने पड़ेंगे। और अगर मैं सिर्फ सिंपल एनालिसिस करता तो लोग एनालिसिस देखते चले जाते। अगर चाहते हो कि मैं ऐसे बीच बीच में पॉइंट, साइकोलॉजिकल पॉइंट थोड़ा बहुत डांट फटकार लगाऊं तो बता देना मुझे कॉमेंट में। देखो ये बैंक निफ्टी का चार्ट है, कुछ बैंक निफ्टी का चार्ट एक ऊपर देखो, पहले आप सबसे पहले ये समझो, एक ऊपर इसने रेंज बनाई, फिर वहीं पर अटक गया, फिर एक गैप डाउन हुआ, फिर यहाँ पर एक रेंज बना रहा है। तो कुछ चार्ट में मतलब क्लियरिटी नहीं है, कुल मिला के आप समझ लो कि क्लियरिटी है नहीं चार्ट में। पहले इसने क्या किया था, यहाँ पर एक रेंज बनाई फिर अटक गया, फिर यहाँ पर एक रेंज बनाई फिर अटक गया। लेकिन निफ्टी के चार्ट में थोड़ा क्लियरिटी है। लेकिन एक चीज आपको समझनी होगी कि बैंक निफ्टी जब लास्ट टाइम इस लेवल पर था तो मल्टीपल टाइम सपोर्ट और मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस लिए थे। तो ये लेवल कोई मजाक छोटा मोटा लेवल नहीं, मजाक में मत लेना इस लेवल को। यहाँ से एक बड़ी रिकवरी बैंक निफ्टी में आ सकती है और अगर गिरा तो एक बड़ा सेल ऑफ यहाँ से बैंक निफ्टी में आ सकता है। छोटे टाइम फ्रेम पर समझते हैं कि अगर हमें अपॉर्चुनिटी मिल जाती है तो हम कैसे ट्रेड करेंगे। आज जहां पर बैंक निफ्टी अभी क्लोज हुआ है वो एक ऐसा लेवल है, ना तो बाइंग हो सकती है ना सेलिंग हो सकती है। सबसे पहले तो आप इस ट्रेंड लाइन को समझिए। ये ट्रेंड लाइन देखो, मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया सेल ऑफ, मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया सेल ऑफ, मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया सेल ऑफ। आज के दिन पे, आज तो ओपन ही यहाँ पर हुआ था देखो, तो सेल ऑफ तो आना ही था। अब कल के ट्रेडिंग सेशन में फिर यहाँ पर जाता है तो फिर सेल ऑफ आ सकता है, और अगर ये इस जगह से सपोर्ट लेता है तो फिर यहाँ से रिकवरी भी आ सकती है। तो समझ, मैं इसी थोड़ा बहुत डिटेल में समझाता हूँ ताकि आप लोग समझ सको। ओके, बैंक निफ्टी के दोस्तों मैं बाइंग लेवल की बात कर रहा हूँ, 44,500 टू सिक्स हंड्रेड, पूरे सौ पॉइंट की रेंज है। अब ये रेंज है कहाँ पर, यही वाली रेंज है ये। अगर BankNifty मॉर्निंग में कमी कहीं हमें इस लेवल पर मिलता है और नौ बज के चालीस मिनट तक मार्केट नीचे नहीं तोड़ रहा है, ये नौ बज के तीस मिनट तक मार्केट नीचे नहीं जा रहा है, मतलब ब्रेकडाउन नहीं दे रहा है, या ब्रेकडाउन दे भी दिया और ब्रेकडाउन के बाद फिर से ऊपर खड़ा हो जा रहा है मार्केट यहाँ पे, तो इसका मतलब ये कहीं ना कहीं ऊपर जाने के मूड में है मार्केट। तो फिर ये आपकी बाइंग रेंज होगी। इस रेंज में सेलिंग की तो गलती मत करना, भले बाइंग करो ना करो, मुझे नहीं पता आप बाइंग करोगे कि नहीं करोगे, मत करो, जो भी आपकी आपका जो थॉट प्रोसेस है, आपकी जो एनालिसिस है उस हिसाब से देखना, बट इस रेंज में सेलिंग नहीं करनी है, बंद, सेलिंग बिल्कुल मत करना वरना फंस जाओगे बुरे। ओके, ये रहा पहला बाइंग लेवल आपका, गॉट it. जो दूसरा बाइंग लेवल आपका होगा दोस्तों BankNifty में, वो होगा 45,100 के ऊपर जब मार्केट सस्टेन करेगा। तो 45,100 आपका कहीं ये है, यानी कि मार्केट ऊपर आया। अब मान लो मार्केट यहाँ नहीं गया तो क्या करोगे, ट्रेड नहीं लोगे, ट्रेड तो लेना ही है ना, कैसे लोगे आप। तो यहाँ कहीं अगर मार्केट आता है और फिर ऊपर जाता है तो आप बाय कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा लंबे टारगेट नहीं क्योंकि ऊपर रेजिस्टेंस है। तो ये आपके दो बाइंग लेवल हो गए। सेलिंग लेवल्स की मैं बात करता हूँ BankNifty में forty, forty four thousand four hundred thirty, यानी कि चवालीस हज़ार चार सौ तीस जो कि आपका कहीं इधर के आसपास आता है। यानी कि अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेक डाउन कर ले रहा है और मार्केट इस लेवल के नीचे जा रहा है 44,430, तो फिर आप यहाँ से सेलिंग करके चल सकते हो। BankNifty में एक बड़ा फॉल भी हमको देखने को मिल सकता है। गॉट it. ये आपका पहला सेलिंग लेवल रहा और ये रेजिस्टेंस तो आपको पता ही है, सेलिंग लेवल तो मैं लेवल क्या ही बताऊं, सीधा समझ लो 45,400। ये रही दोस्तों आपकी BankNifty की एनालिसिस। तो दोस्तों ये रहा हमारा Telegram channel market trader official नाम से, लिंक मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ इसका। अगर आप देखोगे तो मैं लेवल्स यहाँ पर आपको प्रोवाइड करता हूँ। कोई कॉल एंड tips, मुझे बहुत मैसेज आते हैं सर अकाउंट हैंडलिंग कर लो, कॉल tips दे दो, कौन सा कॉल लेना, इतने मैसेज आते हैं। भाई मैं सीधा सी बात बता देता हूँ, ना तो मैं कॉल tips देता हूँ और ना ही मैं इस चीज़ को, क्योंकि मुझे लगता था पहले, लेकिन मेरे को ये चीज़ समझ में आ चुकी है, कॉल tips से तुम्हारा प्रॉफिट बन जाएगा, डेफिनेटली बन जाएगा, बट एक महीने के लिए, एक हफ्ते के लिए। लॉन्ग टर्म में तुम कॉल tips से लॉस में ही रहोगे, ये बात मैं समझ चुका हूं, तो आप लोग भी समझ लीजिए। सीखना है तो इन लेवल्स के थ्रू सीखिए जो कि मैं learning प्रोवाइड कर रहा हूं आपको। और अगर जैसे मान लो बहुत सारे टाइम पे क्या होता है कि आपका ब्रोकर जो है अटक जाता है, तो अगर आप यहाँ पर मैंने लिंक दिया है, इस लिंक से ओपन करोगे तो आपको fast customer care service provide हो सकती है। बहुत ही बेस्ट ब्रोकर, आप लिंक पे जाके चेकआउट कर लेना और अकाउंट ओपन कर सकते हो। निफ्टी मैं चार्ट भी शेयर कर देता हूँ, यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें हैं, बस दो तीन मैसेज डालता हूँ दिन के, लेकिन वो काम के होते हैं, फालतू मैसेज नहीं होते। फिर निफ्टी के एनालिसिस करते हैं, चलिए, जिसका कल एक्सपायरी है, जिसका आप वेट कर रहे हो तब से। देखो फिर निफ्टी के चार्ट में मैंने एक चीज़ नोटिस करी, अगर आप देखोगे तो यहाँ पर like this, let me just draw the chart completely. अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, एक चैनल पैटर्न बन रहा है, ये कैसा बन रहा है, डाउन साइड के लिए बन रहा है। अब देखो चार्ट को थोड़ा समझिए, मार्केट इस जगह पर आया, बॉटम पे बाइंग आ गई, टॉप में गया सेलिंग आ गई, बॉटम क्या हो रहा है, मैं क्या कह रहा हूँ, ये अभी अपने लोअर लेवल पर है my dear friend, और ये जो लेवल है ना ये वाला, ये ऑलरेडी पहले से मार्केट को सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं। फिर निफ्टी में कल इसकी एक्सपायरी है, वैसे अपने चैनल पैटर्न के बॉटम पे चल रहे हैं, हो ना हो कल यहाँ से एक बाइंग आ सकती है, और अगर नहीं आती तो सेलिंग लेवल तो मैं आपको देने ही वाला हूँ। तो ये चैनल पैटर्न जिस लोगों को दिखा था बहुत अच्छी बात है, जितने लोगों को नहीं दिखा था वो कमेंट करके मुझे बता सकते हो, अपना फीडबैक दे सकते हैं। और आज अगर आप one lakh fifty thousand one lakh fifty thousand subscriber touch कर देते हो तो इससे अच्छी, इससे खुशी की, इससे अच्छी खुशी की बात मेरे लिए क्या हो सकती है, क्योंकि मेरे को नहीं लगता हज़ार से भी कम सब्सक्राइबर बचे हुए हैं। तो सारे लोग आज सब्सक्राइब और बेल आइकन भी प्रेस करना भाई, ऐसा नहीं कि सब्सक्राइब कर लिया बस। तो लेवल्स की बात करते हैं पहले फिलहाल 19,850 टू 900, ये जो रेंज है ये हमारी बाइंग रेंज है बिल्कुल, मतलब ये जो, ये जो ब्लैक लाइन है ये हमारी बाइंग रेंज है, आप ये मान के चलो, बट ये काफ़ी नीचे तक चले जाती है तो इसको छोड़ दो आप फिलहाल, ये रेंज समझ लो आप, ये हमारी बाइंग रेंज हो गई। तो यहाँ पर एक बाइंग लेवल ये हो गया, जो दूसरा बाइंग लेवल होगा वो होगा 20,060 का, 20,060 के ऊपर, यानी कि यहाँ कहीं मार्केट ऐसे करके ऊपर निकलता तो बाय करना, लेकिन ध्यान रखना ऊपर से बिल्कुल यहाँ पर यमराज खड़ा हो रखा है सेलर्स, यानी कि तो जल्दी जल्दी प्रॉफिट भी बुक कर लेना अपना। दो बाइंग लेवल हो गए, सेलिंग सिंपल है, 19,810 के नीचे अगर मार्केट निकलता है तो एक बड़ी सेलिंग हमको देखने को मिल सकती है, तो हम यहाँ पर सेलिंग करके चल सकते हैं। 19,810 ये रहा ब्रेकडाउन, तो फिर 19,700 या 19,600 भी मार्केट आ सकता है। तो दोस्तों ये रही निफ्टी, BankNifty और फिन निफ्टी के एनालिसिस। I hope की वीडियो अच्छी लगी होगी। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे है, चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you so much for watching. और अकाउंट ओपन करना है तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है।